नमस्कार दोस्तों मेरे चैनल काम्या क्रेशन के आर जी में आप सभी का सौगत है कैसे हैं आप सब आई होप आप सब अच्छे होंगे और आज की वीडियो में बहुत ही प्यूटिफुल सा फ्लावर वास बनाने वाली हूं तो चलिए स्टार्ट करते हैं और यहां पर आप द तरीके से नुकीले पॉइंट दे रही हूं आप देख सकते हैं तो कुछ इस तरीके से मैंने इने कट कर लिया है अब ही मैं यहां पर एक ग्लास जार का यूज कर रही हूं तो जार यह कोई भी हो सकता है या बॉटल भी यूज कर सकते हैं तो यहां पर देखिए मैंने इसक तरीके से हमें सारी पेस्ट कर लेना है अच्छी तरीके से थोड़ा सा पेस्ट करने के बाद में हमें के लिए रख देना है तो यह सब्सक्राइब कर लिया और आप मैं इसके उपर गलू लगाने के बाद में, गलू में हमने थोड़ा सा पानी एट कर लिया था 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 कि ये पतला हो जाया और यहाँ पर मैं Tissue Paper दुबारा से सी उपर लगा रही हूं तो यहाँ पर मैं single tissue paper का यूज़ कर रही हूं आप देख सकते हैं और यहां पर बच इसके उपर दुबारा से ग्लू लगाके इसे हमें ड्राय होने के लिए रख देना है तो दोस्तों मैं आप तो को से रिक्वेस्ट करना चाहूंगे कि अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिगा वीडिय सूपकर रेडी हो गया अब यहां पर मैंने टिशू पेपर की पतली पतली स्ट्रिप्स कट की है और इनको मैं हातों से फोल्ड कर रही हूं थोड़ा सा ग्लू लगाकर आप देख सकते हैं यहां पर तो इसी तरीके से चार पांच बना लें और इनको इस तरीके से आपस में फोल्ड कर दे तो यहां पर देखे मैं सबको मिलाकर राउंड कर रही हूं और इनके एंड पॉइंट पे जो है थोड़ा सा ग्लू लगाकर इनको सिक्यूर कर दे तक कि यह आपस में चिपक जाए अच्छी तरीके से अभी मैं बॉटल के ऊपर थोड़ा सा ग्लू लगा रह तो उसी तरीके का जो है आज बहुत ही प्यारा सा वीडियो है इसे आप जरूर देखे पूरा तो यह दिकिए से ग्लू लगाकर मैंने सारी बॉटल को जो है पूरा कवर कर लिया है पीछे तक तो यहां पर देखें लास्ट में भी बॉबलू लगाकर से सीख्यूर कर दिया रатель को सुझाला है मैंने तो यह दिखें सिटरी के से तो फोल कर दें जातों से से इससे केसे लगा dit करें हे और अगे का काम बी कर लेते हैं तो यह आप देख सकते हैं यहां पर और इस तरीक के से क्लू लगाया है और मैंने ऑगीं इसई तरीके की पतले-पतले Hmm जो हाथों स मैंने बिल्कुल भी क्ले का यूज नहीं किया है वैसे आपको इस तरह का वीडियो देखने को नहीं मिलेगा आपको बॉटल पे इस तरीके का मिलेगा लेकिन क्ले से मिलेगा जबकि मैंने यहां पर क्ले का यूज बिल्कुल भी नहीं किया और यह विदाउट क्ले भी बहुत सुन्दर बनके आने वाला है तो यहां पर आप देख सकते हैं कितना अच्छा लोग आ रहा है इसका तो यहां पर यह ड्राय भी हो गया है आप देख सकते हैं अब मैं ले रही हूं काट बूट की पत्ली-पत्ली इस रिप चो कि मैंने कट की हुई है और कट करने के बाद में देखे इस तरीकी से मैंने इसके उपर पेस्ट कर देना है काट बूट का भी पतला था इसलिए अराम से इसके उपर लग गया है प्रॉब्लम नहीं हुई है बिल्कुल भी थोड़ा सा प्रैस करके रखेंगे तो अराम से पेस्ट हो जाएगा यह और ड्राय हो जाएगा तो पाधा नहीं चलेगा बिल्कुल भी तो देखे इस तरीकी से इसको भी हम यहां पर पेस्ट करके रखेंगे तो यह दिकिए लास्ट भी यहां पर हम लगा देंगे गलुव और इसको थोड़ा सा पकड़ के रखें यह थोड़ा सा तो यहां पर सूखने के बाद अच्छे से पेस्ट हो जाएगा यह देखिए और अब मैंने टिशू पेपर एक बार और लिया है और उसके चोटे-चोटे से पीसिस कट कर लिये हैं और यहां पर देखिए फिंगर में थोड़ा ग्लू लगाते हुए रोल बना लूँगी तो इस तरीकी की ही घूलींगा जो है मैंने यहां पर बना ली है तो यहां पर देख सकते हैं मैं इस तरीके से उनहीं पेस्ट कर लہए हुं तो यहां पर आराम से पेस्ट कर दें बहुत inferis effect हो जाएंगे और बहुत हीप्सूरत लगने वाले हैं आप देखिए घ्रा तो यह दिखिए इस तर तरीके से मैंने लगा दिया है और उपर की तरफ भी हम थोड़ा से ग्लू और लगा देंगे और इस तरीके से इनके उपर हम और थोड़ी सी गुलिया यहां पर जो बॉल्स हमें बनाई है छोड़ी छोटी इनको लगाएंगे यहां पर यह दिखे किते प्यारे लग रहे हैं तो इस तरीके से हमें सारे बना लेना है और इन्हें ड्राइ होने के लिए छोड़ देना है तो यह दिखे यहां पर मैंने बना लिया है आप देख सकते हैं किस तरीके से लग रहे है यह देखे सुग गया है और आब यहां पर हम थोड़ा सा पेंट कर लेते हैं तो मैं यहा करें कि आसान आसान से वीडियो देखने के लिए प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा तो यहां पर आप देख सकते हैं इस तरीके से हम अच्छे से इसमें पेंट कर देंगे और इसे हम ड्राय होने के लिए छोड़ देंगे तो यह दिके ड्राय हो गया है य आप yac жизни अब देख सकते हैं यहां पर मैं ब्रश का जो पीछे वाला पॉइंट होता है उसी से में यहां पर तूल की तरह उसे व्यूंस है यहां पर इस तरीकी से आप देख सकते हैं यह देखे इस तरीकी से करना है आप लोगों को समझा रहा होगा क्योंकि वाइट है तो अभी थोड़ा सा दिख नहीं रहा है लेकिन ड्राय होने के बाद में बहुत अच्छे से क्लेर होके आपको देखेगा तो यहां देखे दूस मैंने कोई भी शेप ड्रॉ करके कट नहीं किया था सिर्फ चोटी-छोटी स्ट्रिप्स कट करके उनको बनाया है तो यह देखे यहां पर इस तरीके से लीप्स मैंने बना के रेडी कर लिये हैं तो चलिए अब इसे भी पेंट कर लेते हैं इस तरीके से तो आप देख सबते हैं इसी तरीके से हमें अपने हिसाब से कलर कर लें तो यहां पर भी मैं ब्राउन कलर का ही यूज करी और बहुत हलका हलका सा कलर लगा रही हूं बहुत ज्यादा ज्यादा डार्क नहीं कर रही हूं तो इसी तरीके से हमें इसे कंप्लीट कर लेना है कलर करके तो यहां पर कि यूज कर रही हूं बियुकुल हल्का हल्का सो तो यह देखे बारी लीप्स की तो इस नहीं आसे से ब rush आठे homeless के लिए पर ने के बाद थे बहुत है अच्हा लगेगा तो इसे हम पैन हूडलर की तरह और फ्लावर वाश की तरह यूज कर सकते हैं बहुत ही प्यारा लगेगा तो दोस्तों आपको मेरे यह आइडिया कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा मुझे मैंने बहुत जादा मेहनत की है इसमें तो प्लीज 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 ज हमने बनाई हुई थी इसको भी हम इसी तरीके से प्लीज कर देंगे और यहां पर देख सकते हैं एडिटिंग में थोड़ी सी गड़बड हो गई है कोई बात ही थोड़ा बहुत चलता है तो आप यहां देख सकते हैं यह बन गई है रेडी हो गई हो और अब जो है लास्ट तो यह दिखिया हमारा कंप्लीट हो गया है और यह है इसका फाइनल लोग तो आई होप आप लोगों को पसंद आया होगा और पसंद आया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा चली मिलते नेक वीडियो में बाई बाई थैंक्स पॉर वाचिंग